हेलो फ्रेंड, देखिए क्लास 10th का हिंदी का vvi objective question है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और कमेंट में बताइएगा कि आप पहले से कितने क्वेश्चन का आंसर जानते थे। देखिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन है, बीस के दांत कहानी के रचयिता कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी नलिन विलोचन शर्मा। दूसरा नंबर क्वेश्चन करा है कि बीस के दांत समाज के किस वर्ग की मानसिकता उजागर करती है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी निम्न मध्य वर्ग। से तीसरा नंबर क्वेश्चन करा कि फ्रेडरिक मैक्स मूलर किस पाठ के रचयिता हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा सी भारत से हम क्या सीखें। चौथा नंबर क्वेश्चन करा है कि मैक्स मूलर कहाँ के रहने वाले थे? तो मैक्स मूलर जर्मनी के रहने वाले थे, बी इसका आंसर हो जाएगा। पांचवा नंबर क्वेश्चन करा है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी किस निबंध के रचयिता हैं? तो हजारी प्रसाद द्विवेदी नाखून क्यों बढ़ते हैं के रचयिता है। देखिए बी आंसर हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन करें कि बहादुर अपने घर से क्यों भाग गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा बी माँ के मारने के कारण। अगला क्वेश्चन करें कि निर्मला कौन थी? तो इसका आंसर हो जाएगा सी कथाकार की पत्नी। आठवां नंबर क्वेश्चन है कि बिरजू महाराज का संबंध किस घराने से है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए लखनऊ घराने से। नौवां नंबर क्वेश्चन करें कि जिस जित में निरखट पाठ का संबंध किससे है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी बिरजू महाराज से। दसवां नंबर क्वेश्चन करें कि अविन्यो किस नदी के किनारे बसा है? तो अविन्यो रोम नदी के किनारे बसा है। देखिए डी हो जाएगा इसका आंसर। अगला क्वेश्चन करें कि लाल शतरुज क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी ईसाई मठ। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन करें कि मछली कहानी मछली किस कहानीकार की रचना है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी विनोद कुमार शुक्ल की। अगला क्वेश्चन है कि बिस्मिल्लाह खां का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा सी डुमरांव में। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन है कि शिक्षा और संस्कृति पाठ के लेखक कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी महात्मा गांधी। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि शिक्षा और संस्कृति शीर्षक पाठ गढ़ की कौन सी विद्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए निबंध। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन है कि गांधी जी की दृष्टि में उद्धत और बढ़िया शिक्षा क्या है? तो इसका आंसर है ए अहिंसक प्रतिरोध। चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि गुरु कृपा की महत्ता का वर्णन किस कवि ने किया? तो इसका आंसर हो जाएगा ए सी गुरु नानक। अठारह नंबर क्वेश्चन है रसखान की भक्ति कैसी थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ए सगुन। चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि घनानंद किस काल के कवि थे? तो घनानंद रेती काल के कवि थे, सी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए बीस नंबर क्वेश्चन है कि घनानंद किस बादशाह के मीर मुंशी थे? तो इसका आंसर हो जाएगा सी मोहम्मद शाह रंगीले। अगला क्वेश्चन है कि प्रेम घन किसका उपनाम है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी बद्री नारायण चौधरी की।
अगला देखिए करा है कि प्रेमघन किस युग के कवि थे? तो प्रेमघन भारतेंदु युग के कवि थे, सी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन है, पंत जी की भारत माता कहाँ निवासिनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए ग्रामवासिनी। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन है कि जनतंत्र का जन्म के कवि कौन है? तो जनतंत्र के जन्म के कवि रामधारी सिंह दिनकर है, बी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन, हिरोशिमा के कवि कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी अज्ञेय। छब्बीस नंबर क्वेश्चन करा कि हिरोशिमा कहाँ है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए जापान में। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है कि कुंवर नारायण आधुनिक युग के किस काव्य धारा के कवि हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा डी नई कविता। चलिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, हमारी नींद में नींद किसका प्रतीक है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए गफलत। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, अक्षर ज्ञान किस कवि की रचना है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी अनामिका। चलिए तीस नंबर क्वेश्चन है कि वन लता सेन किस कवि की श्रेष्ठ रचना है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी जीवनानंद दास। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, रेनर मारिया रिल्के किस देश के कवि हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा बी जर्मनी। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, रिल्के की काव्य शैली कैसी है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए गीतात्मक। अगला क्वेश्चन है कि नजमा मगमा की खाली जगह थी, तो इसका आंसर हो जाएगा सी पुत्रवधु। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, माँ कहानी है, तो माँ कहानी कैसी कहानी है? तमिल, यानी कि सी आंसर हो जाएगा। चलिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, मंगू को अस्पताल ले जाते समय खाली जगह थी, तो इसका आंसर हो जाएगा डी अडिग्र। चलिए अगला क्वेश्चन है कि सुजाता कथाकार है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी तमिल। धरती कब तक घूमेगी कहानी है, तो इसका आंसर है सी सामाजिक कहानी है। अगला करा कि क वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है? तो क वर्ण का उच्चारण स्थान कंठ होता है, यानी कि डी आंसर हो जाएगा। अगला करा कि म का उच्चारण स्थान क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी नासिक। अगला क्वेश्चन करेगा टोसक कौन सी संज्ञा है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी जातिवाचक संज्ञा। अगला करा कि मिठास कौन सी संज्ञा है? तो मिठास भाववाचक संज्ञा, यानी कि बी आंसर हो जाएगा। चलिए बयालीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि महारानी शब्द का पुल्लिंग रूप क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी महाराजा। अगला नंबर क्वेश्चन है, वह जन्म से भिखारी है, इस वाक्य में से किस कारक विभक्ति है? इसका आंसर हो जाएगा सी करण कारक, करण।
करण कारक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि काल के कितने भेद हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, तीन भेद हैं। अगला कारक कि मैंने राम को पुस्तक दी, इस वाक्य में राम को कौन सा कारक है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, संप्रदान कारक। अगला क्वेश्चन करें कि वर्तमान काल के कितने भेद होते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, चार। अगला क्वेश्चन है कि देवेश का सही संधि विच्छेद क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, देव प्लस ईश। अगला क्वेश्चन कि स्वागत का सही संधि विच्छेद क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, सु प्लस आगत। अगला क्वेश्चन है कि नयन का सही संधि विच्छेद है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ने प्लस अन। चलिए पचास नंबर क्वेश्चन है कि पानी का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, जल हो जाएगा।